पति या पत्नी कोई भी अपने income affidavit में, जो कि इनकम, एसेट्स और लाइबिलिटीज़ का एफिडेविट है जो उन्होंने सबमिट करना है, उसमें वो ठीक इन्फॉर्मेशन नहीं देते हैं, False Information देते हैं या Incorrect Information देते हैं, तो ऐसे में क्या रिजल्ट होगा, क्या कॉन्सिक्वेंसेज होंगे। जो एग्रीड पार्टी है यानी कि जो दूसरी पार्टी है, ऐसे में क्या स्टेप्स ले सकती है, और यदि इंफॉर्मेशन झूठी है एफिडेविट में तो क्या परिणाम एफिडेविट देने वाले को भुगतना पड़ सकता है। नमस्कार दोस्तों, Legal Gurukul में मैं adv.piyushmittal आप सभी का स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि आप स्वस्थ होंगे। दोस्तों, जब से ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने maintenance केसेस में एफिडेविट देने की डायरेक्शन दी है, तब से maintenance केसेस में एक ट्रांसपेरेंसी आ गई है। कोर्ट को भी काफ़ी हेल्प मिल रही है income affidavit से, क्योंकि उसमें उनकी इनकम, एसेट्स और लाइबिलिटीज़ का पूरा ब्यौरा है, और साथ ही पार्टीज़ को भी एक दूसरे की correct information, proper information, authenticated information मिलती है अलॉन्ग विद द डॉक्यूमेंट्स। तो ऐसे में क्योंकि एफिडेविट एक लीगल डॉक्यूमेंट है और उसके गलत इन्फॉर्मेशन देने के काफ़ी कॉन्सिक्वेंसेस भी होते हैं, इस वजह से maintenance केसेस में अब काफ़ी हद तक सुधार आने लग गया है। लेकिन अभी भी कई बारी मुझसे ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि अगर एफिडेविट में दूसरी पार्टी गलत इन्फॉर्मेशन दे रही है, देखिए अब ये दूसरी पार्टी कोई भी हो सकती है, पत्नी भी हो सकती है, पति भी हो सकते हैं, अगर वो गलत इन्फॉर्मेशन देते हैं, Incorrect Information देते हैं या False Information देते हैं, तो ऐसे में क्या करा जाए, अब उसके क्या रिजल्ट्स होंगे, अगर वो इन्फॉर्मेशन कोई भी दे रहा है तो उसके ऊपर उसके क्या परिणाम होंगे, इस वीडियो में हम यही जानेंगे। वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपको ये क्लियर हो जाए कि आपने अपने एफिडेविट में सही इन्फॉर्मेशन देनी है, गलत इन्फॉर्मेशन नहीं देनी है। अगर दूसरी पार्टी गलत इन्फॉर्मेशन देती है तो आपने क्या स्टेप्स उठाने हैं, क्या कॉन्सिक्वेंसेज होंगे गलत इन्फॉर्मेशन के या False Information के, ये आपको इस वीडियो में पता लग जाएंगे। और दोस्तों, यदि आपने अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया है तो चैनल को Subscribe कर लीजिए, साथ ही नोटिफिकेशन बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की अपडेट मिलती रहे, और वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिए। इन केस यदि आपकी कोई भी लीगल समस्या है, लीगल क्वेरी है, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में या मुझे मेरे ईमेल आईडी पर, जो आपको स्क्रीन पर मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, वहां जाके आप मुझे अपनी समस्या भेज सकते हैं ताकि मैं आपको उसका अप्रोप्रिएट सॉल्यूशन बता सकूं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हमको ये बात क्लियर होनी चाहिए कि income affidavit में किसने किसकी इन्फॉर्मेशन देनी है। देखिए, सबसे पहले तो है कि मेनली आपने अपनी इन्फॉर्मेशन देनी है, अपनी इनकम की, एसेट्स की, एक्सपेंडिचर्स की, लाइबिलिटीज़ की, यानी कि जो भी भर रहा है, अगर पत्नी भर रही है तो उसने अपनी इन्फॉर्मेशन देनी है, पति भर रहा है तो उसने अपनी इन्फॉर्मेशन देनी है। लेकिन इसमें एक कॉलम भी है जो कि है जे नंबर कॉलम, जिसमें कि आपने अपने स्पाउस की इंफॉर्मेशन देनी है, यानी कि पत्नी अगर भरेगी तो इसमें उसने पति की इंफॉर्मेशन देनी है, और अगर पति भर रहा है तो उसने अपनी पत्नी की इंफॉर्मेशन देनी है।
लेकिन यदि आप डिक्लेरेशन पढ़ेंगे इस एफिडेविट की तो ये बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि ये डिक्लेरेशन किसकी इंफॉर्मेशन के रिगार्डिंग है। देखिए, डिक्लेरेशन का फर्स्ट पॉइंट मैं आपको पढ़ के बता रहा हूं। I declare that I have made full and accurate disclosure of my income, expenditure, asset and liabilities from all sources. यानी कि जो भी इसमें डिक्लेरेशन दे रहे हैं वो सिर्फ अपनी इनकम की, एक्सपेंडिचर की, एसेट्स की और लाइबिलिटीज की दे रहे हैं। यदि आप जे कॉलम में स्पाउस की इंफॉर्मेशन भर रहे हैं तो उसकी आप डिक्लेरेशन नहीं दे रहे हैं क्योंकि वो आपको पता हो सकती हैं और नहीं भी हो सकती हैं। इसीलिए यदि आप जे पॉइंट पढ़ेंगे तो उसमें लिखा हुआ है कि एज नोन टू यू, जैसा कि आपको पता है उसके हिसाब से, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि आपको स्पाउस की हर एक चीज़ पता हो या करेक्ट पता हो। हो सकता है कि आपको कुछ इन्फॉर्मेशन पता हो, कुछ इन्फॉर्मेशन ना पता हो, तो उस हिसाब से जैसे जितनी आपको पता है आपने उसमें बतानी है अपने एफिडेविट में स्पाउस की इन्फॉर्मेशन। लेकिन डिक्लेरेशन जो है वो आपकी अपनी इन्फॉर्मेशन के रिगार्डिंग है। तो ऐसे में जो भी रॉन्ग इन्फॉर्मेशन की हम बात कर रहे हैं या Incorrect Information की बात कर रहे हैं या False Information की बात कर रहे हैं इस वीडियो में, वो वही इंफॉर्मेशन है जो कि आपने अपनी गलत दी है या ठीक नहीं दी है। क्योंकि दूसरे की इंफॉर्मेशन यदि आपने गलत दे भी दी है तो उसकी आप डिक्लेरेशन नहीं दे रहे हैं और उसके कॉन्सिक्वेंसेज इतने नहीं होंगे। हालांकि आपके maintenance में हो सकता है कि जो आप इंफॉर्मेशन दे रहे हैं, यदि पत्नी बढ़ा चढ़ा के अपने हस्बैंड की इनकम लिख रही है या एसेट्स लाइबिलिटीज लिख रही है विदाउट एनी प्रूफ, तो उसकी वो चीज़ नहीं मानी जाएगी और पति की मान ली जाएगी। या पति अगर लिखता है कि वाइफ बहुत ज़्यादा कमा रही है लेकिन कोई प्रूफ नहीं दे रहा है, तो सिर्फ लिखने से ये नहीं कि उसकी मान ली जाएगी, तो ऐसे में उसका वो पॉइंट कंसीडर नहीं किया जाएगा। और इसी तरह लेकिन यदि इंफॉर्मेशन आप अपनी गलत दे रहे हैं, इनकरेक्ट दे रहे हैं या False दे रहे हैं, उसके रिजल्ट आपको ज़रूर भुगतने पड़ सकते हैं। देखिए, अब हम बात करते हैं कि यदि जो भी इंफॉर्मेशन डिक्लेयर की गई है वो डिस्प्यूटेड है, यानी कि आप उसको नहीं मानते हैं, आपको लगता है कि गलत है, हालांकि आपके पास प्रूफ नहीं है। यदि आपके पास प्रूफ होगा तो आप ऑलरेडी कोर्ट को दिखाई देंगे, लेकिन यदि आपके पास प्रूफ नहीं है लेकिन आपको लग रहा है कि जो भी उसमें इंफॉर्मेशन लिखी गई है वो गलत है कहीं ना कहीं या इनकरेक्ट है, तो आप क्या कर सकते हैं उसमें। तो देखिए, इसमें कोर्ट के पास बहुत सारी पावर्स हैं और आपको भी पता होना चाहिए, आप ताकि कोर्ट को थोड़ा सा अप्रेज कर सकें। देखिए, सबसे पहले तो है कि वहाँ पे एग्जामिनेशन बाय कोर्ट हो सकती है, तो आप कोर्ट को ओरली भी आप रिक्वेस्ट कर सकते हैं या आप रिटर्न रिक्वेस्ट भी भेज सकते हैं एप्लीकेशन दे करके कि कोर्ट दूसरी पार्टी से जिसने भी गलत इन्फॉर्मेशन आपको लग रहा है दी है तो उससे एग्जामिन करे कोर्ट उस पार्टी को, उससे एडमिट करवाए या डिनाई करवाए, क्योंकि कोई भी फैक्ट है, कोई भी चीज़ है जो आपको डाउटफुल लग रहा है, कोर्ट उससे अपने आप पूछेगी कि आप इसका क्या प्रूफ दे रहे हैं, क्या आपने कोई डॉक्यूमेंट लगाया है या कोई प्रूफ लगाया है, कोई एविडेंस है आपके पास, या किसी तरह से कई बार कोर्ट ओरली भी पूछ लेती है कि दूसरी पार्टी से कि आप इस चीज़ को डिनाई करते हैं या एडमिट करते हैं। इस तरह से क्वेश्चन आंसर कर सकते हैं और ये सीपीसी के अंडर आता है ऑर्डर टेन में। इसी तरह यदि आपको लगता है कि कोई फैक्ट उसमें लिखा गया है और आप चाहते हैं कि उसका प्रूफ दूसरी पार्टी दे, तो ऐसे में भी आप दूसरी एक और चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ कि आप इंटेरोगेटरीज की हेल्प ले सकते हैं। देखिए इंटेरोगेटरीज क्या है कि आप जो है सीक कर सकते हैं कि प्रोडक्शन ऑफ रेलेवेंट डॉक्यूमेंट्स, आप दूसरी पार्टी से रेलेवेंट डॉक्यूमेंट्स प्रोड्यूस करने की मांग कर सकते हैं। आप ओरली भी ये कोर्ट को रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि उनसे डॉक्यूमेंट्स मंगवाए जाएं, या आप एप्लीकेशन लगवा के भी ये चीज़ कर सकते हैं। ये भी सीपीसी के अंडर ही आता है और ये आता है ऑर्डर इलेवन में। तो इंटेरोगेटरीज मीन्स आप production of documents, relevant documents आप करवा सकते हैं दूसरी पार्टी से। और दूसरा है कि कोर्ट को आप बोल सकते हैं कि कोर्ट अपने बिहाफ पर उनसे एडमिट कराए या डिनाई कराए, एक तरह से एग्जामिनेशन बाय द कोर्ट होगी ये, जिससे कि सारी की सारी चीज़ क्लियर आ जाएगी। इसी तरह एविडेंस एक्ट में भी कोर्ट को काफ़ी पावर है, जजेस को काफ़ी पावर है कि वो दूसरी पार्टी से क्वेश्चन कर सकते हैं किसी भी पॉइंट के ऊपर, ताकि वो जो भी फैक्ट्स हैं उसको डिस्कवर कर सकें अच्छी तरह से, या जो भी प्रूफ ऑफ द फैक्ट्स हैं उसको सामने लेके आ सकें। तो ऐसा नहीं है कि जो भी एफिडेविट में डिक्लेयर कर दिया गया है उसी को सच मान लिया जाएगा। कोर्ट के पास काफ़ी पावर्स हैं जिससे कि वो सच का पता लगा सकती हैं और उसको सामने लेके आ सकती हैं और झूठ को भी बेनकाब कर सकती हैं। अब आते हैं दूसरी चीज़ पे कि जहां पर आपको पता है कि इंफॉर्मेशन गलत है, डेलिबरेटली दी है, False Information दी है, कोर्ट को मिसलीड करने के लिए दी है और गलत डिसीजन लेने के लिए दी गई है, आपके पास प्रूफ है कि वो इंफॉर्मेशन False है, डॉक्यूमेंट्री प्रूफ है आपके पास, तो ऐसे में आप 340 सीआरपीसी की एप्लीकेशन लगा सकते हैं, क्योंकि उन्होंने False या मिसरिप्रेजेंटेशन कोर्ट के साथ करी है या एफिडेविट में गलत इंफॉर्मेशन दी है। साथ ही आप कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का भी एक केस कर सकते हैं उनके ऊपर। अब ये तो दो चीज़ हो गई। अब देखिए इसी को मैं और फर्दर अगर लेके जाऊं तो आप ये 340 में कौन-कौन से सेक्शन लगाएंगे। 340 सीआरपीसी, देखिए सीआरपीसी तो एक प्रोसीजरल कोड है, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड, लेकिन 340 में आप कौन-कौन से सेक्शन लगाएंगे वो आपको एफिडेविट के लास्ट में ही मिल जाएंगे डिक्लेरेशन में। तो 340 में कौन-कौन से सेक्शन लगेंगे वो मैं आपको पढ़ के बता देता हूँ अभी। तो देखिए सबसे पहले तो आपके जो ऑफेंसेज हैं वो होंगे under section 199 read with section 191 and 193 of IPC. ये वही है कि एक तरह से आपने कोर्ट में गलत इन्फॉर्मेशन दी है, लीगल आपका एविडेंस है, एक तरह से ये एफिडेविट है।
तो आपने गलत इंफॉर्मेशन दी है, तो ये आईपीसी के सेक्शंस लगेंगे जिनमें इम्प्रिजनमेंट अप टू सेवन इयर्स है और फाइन और बोथ, तो यानी कि ये चीज़ हो सकती है। साथ ही सेक्शन 209 आईपीसी का भी है जिसमें कि दो साल की सज़ा हो सकती है। सेक्शन 199 है आईपीसी का, false statement made in declaration which is by law receivable as evidence, यानी कि किसी भी तरह की डिक्लेरेशन में आपने False स्टेटमेंट दी है जो कि एज रिसीवेबल इन एविडेंस है, तो ये उसी में फॉल करता है एफिडेविट। और सेक्शन 209 है dishonestly making false claim in court, यानी कि आप कोर्ट में डिसऑनेस्टली कोई False क्लेम कर रहे हैं, तो ये ऑफेंसेस हैं जिसमें आपने ऑफेंस कर दिया यदि आप अपने एफिडेविट में गलत डिक्लेरेशन देते हैं। तो ये था वीडियो हमारा जिसमें कि आपको ये चीज़ मैंने बताई कि यदि एफिडेविट में False Information दी जाती है तो उसका क्या परिणाम होगा या क्या स्टेप्स आप ले सकते हैं जिससे कि इंफॉर्मेशन करेक्ट कोर्ट के सामने आए या झूठी इंफॉर्मेशन पर पर्दाफाश हो जाए। आशा करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा। यदि आपकी कोई भी क्वेरीज हैं तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। तो अगली बारी हम फिर मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।